भद्रकाली, जय महाकाल भक्तों। हमारे YouTube चैनल प्राचीन मंत्र रहस्य में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो हमेशा की तरह ही आज भी हम आपके लिए एक महान मंत्र लेकर आए हैं, शत्रु मारण मंत्र। जी हाँ, अगर आपका कोई शत्रु है जो आपके धन का, आपके कारोबार का और आपके परिवार का बैरी बन बैठा है, तो ऐसे शत्रु को सबक सिखाने के लिए, अपने रास्ते से हमेशा हमेशा के लिए हटाने से आज मैं आपको ऐसा टोटका बताने जा रहा हूं, ऐसी विद्या बताने जा रहा हूं, ऐसा महामंत्र देने जा रहा हूं। और यह जो विधि है, अगर आप सही तरीके से, संपूर्ण तरीके से समझकर अच्छे से कर लेंगे तो आप अपने शत्रु से हमेशा हमेशा के लिए मुक्ति पालेंगे। आपको भटकने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, आपको अपने शत्रु की और अधिक पीड़ा सहने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, आपको हमेशा हमेशा के लिए ही अपने शत्रु से छुटकारा मिल जाएगा और आपका जो शत्रु होगा वह इस दुनिया को हमेशा हमेशा के लिए अलविदा कह जाएगा। तो इस टोटके की, इस विधि की, इस संपूर्ण तंत्र क्रिया की जानकारी प्राप्त करने के लिए इस वीडियो को अंत तक अवश्य देखें, ताकि आपको संपूर्ण विधि का पता चले किस वार को, किस दिन, किस प्रकार से इस कर्म को करना है, ताकि आप अपने शत्रु से छुटकारा पा सकें। तो दोस्तों, अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है हमारा चैनल, तो इस चैनल को अवश्य अवश्य सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि हम इस चैनल के ऊपर आधुनिक टोटके वह तंत्र क्रिया के ऐसी ऐसी कर्म बताते हैं जिनकी साधना के द्वारा आप अपनी समस्याओं का समाधान घर पर बड़ी आसानी से कर सकते हैं। तो आइए दोस्तों, मैं आपको बताता हूं कि इस टोटके का इस्तेमाल आपने किस प्रकार से करना है। तो इस टोटके को करने के लिए आपको आवश्यकता होगी एक प्याज की और दो किलो की। यह दो कीले और एक प्याज आपके शत्रु को हमेशा हमेशा के लिए आपके रास्ते से हटा देंगे। उसके अलावा आपको क्या करना होगा कि इस टोटके को करने के लिए आपको खास दिन, जैसे कि अमावस्या हो गई, पूर्णिमा हो गई, या फिर जैसे होलिका की रात हो गई, दीपावली की रात्रि हो गई, इन रात्रियों का, इन अमावस्याओं का और पूर्णिमा का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आप इतना समय इंतज़ार नहीं कर सकते तो आप शनिवार को इस टोटके को कीजिए, आपको बहुत ही बेहतर परिणाम नजर आएगा। आपका शत्रु किस प्रकार से आपके रास्ते से हटता है आप स्वयं अपनी आंखों से देखेंगे। तो दोस्तों, सबसे पहले तो आपने शनिवार के दिन इस टोटके को करना है। तो आपने जो दिन इस्तेमाल करना है वो रहेगा शनिवार। तो शनिवार के दिन आप इस टोटके को कीजिएगा, तभी आपको बेहतर परिणाम निकल कर आएंगे, अन्यथा आप किसी भी दिन करेंगे तो इसका कोई भी परिणाम नहीं मिलेगा। शनिवार के दिन आपने इस टोटके को करना है और अपने नीचे, और वह इस क्रिया को करने के लिए आपने स्वयं भी जो आसन होगा, लाल रंग के कपड़े के आसन के ऊपर ही आपने स्वयं बैठना होगा और जो ये आपने प्याज और दो कीले हैं, इनको भी आपने लाल कपड़े के ऊपर ही बैठाना है, उनके ऊपर ही आपने इनको स्थापित करना है। तो जो आसन रहेगा वो आपका रहेगा लाल वस्त्र का। तो आसन आपने लेना है, लाल वस्त्र लेना है, इस चीज का अवश्य ध्यान रखिएगा। उसके अलावा दोस्तों आपने क्या करना होगा कि आपने शनिवार का दिन चुनना है। अपना जो मुख होगा वह आपने किस दिशा की ओर करना है, दक्षिण दिशा की ओर। सबसे पहले तो आपने इस क्रिया को घर पे नहीं करना है, इस बात का अवश्य ध्यान रखिएगा, क्योंकि ऐसी क्रियाएं घर पर कभी भी नहीं की जाती, इनको बाहर ही किया जाता है एकांत स्थान के ऊपर, जहां पे आपके अलावा कोई भी व्यक्ति ना आ सके। तो आपने इस चीज़ का विशेष ध्यान रखना है, घर से बाहर या किसी ऐसे स्थान पर कीजिएगा जहां पर आपको कोई भी देखे ना। तो आपने छुपकर इस टोटके को करना है, किसी दूसरे व्यक्ति की नज़र इस टोटके के ऊपर नहीं पड़नी चाहिए। तो आपने क्या करना होगा कि शनिवार के दिन आपने एकांत स्थान के ऊपर जाना है, लाल रंग का आसन आपने इस प्रकार से बिछा लेना है और बिछाने के बाद अपने सामने प्याज और दो कीले आपने इस प्रकार से रख लेनी है और अपना जो मुख होगा वह आपने दक्षिण दिशा की ओर कर लेना है। दक्षिण, जी हाँ, दक्षिण दिशा की ओर आपने अपना मुख कर लेना है और मुख करके आपने मंत्र का जाप करना है। जो मंत्र रहेगा वह इस प्रकार से हमने यहाँ पर लिखकर भी बताया हुआ है, इस ही मंत्र का आपने टोटल मंत्र जाप करना है। जो जाप संख्या आपकी रहेगी वह टोटल एक सौ इक्यावन बार, एक सौ इक्यावन बार आपने जाप करने हैं। एक सौ इक्यावन आपने इस मंत्र का जाप करना है। जाप करने के लिए आपने जो माला का इस्तेमाल करना है, कोशिश कीजिएगा कि आपको अरोठों की माला हो। अगर अरोठों की माला पर मंत्र जाप किए जाएंगे तो बहुत ही अच्छा और बहुत ही शीघ्र फलदायी, यानी कि मात्र तीन दिन के अंदर ही आपको अपने शत्रु के बारे में शुभ समाचार प्राप्त हो जाएगा अगर अरोठों की माला होगी तो। अगर आप रुद्राक्ष की माला का इस्तेमाल करेंगे तो उसके लिए थोड़े दिन अधिक लगेंगे, लेकिन आपका कार्य अवश्य अवश्य हो जाएगा। तो जो माला रहेगी वो आपने ध्यान रखना है कि अरोठों की माला का ही आपने इस्तेमाल करना है, अरोठों की माला। तो ये आप माला अवश्य लेकर आइएगा। इस प्रकार से आपने यह करना है और जैसे ही यह सारी चीज़ें आप कर लें मंत्र जाप, आपने क्या करना होगा कि आपने एक चीज़ का विशेष ध्यान रखना है। एक चीज़ का विशेष ध्यान यह है कि जो भी आपका शत्रु है, आपने अपने उस शत्रु का एक फोटो अवश्य लेना है, उसका फोटो और उसका नाम और उसका जाति। तो जो शत्रु होगा, शत्रु पक्ष का आपने लेना है फोटो उसका नाम, जाति, अगर गोत्र आपको पता हो तो उस चीज का भी आप विशेष ध्यान रखिएगा। तो यह तीनों की तीनों जो चीजें होंगी अपने शत्रु के प्रति, आपने फोटो, नाम, जाति और गोत्र आपको पता होना चाहिए। अगर गोत्र ना भी पता हो तो भी कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि आपके पास उसका तस्वीर होगी, उसका अक्स होगा, तो आप अक्स के द्वारा भी अपने शत्रु को नुकसान पहुंचा सकते हैं। तो यह सारी की सारी सामग्री आपने इकट्ठी कर लेनी है। अपने शत्रु की फोटो आपने अपने सामने रख लेनी है, उसके सामने, फोटो के सामने आपने तेल का दीपक जलाना है और तेल का दीपक जलाने के बाद आपने क्या करना होगा कि इस मंत्र को आपने टोटल एक सौ इक्यावन बार जाप करना है। ध्यान रखिएगा, आपका जो मुख है वह दक्षिण दिशा की ओर होना चाहिए। अपना मुख दक्षिण दिशा की ओर कीजिएगा। शत्रु की फोटो के सामने तेल का दीपक जलाना है और इस मंत्र को टोटल एक सौ इक्यावन बार पढ़ना है। और पढ़ने के बाद आपने क्या करना होगा कि इस कील को आपने इस प्रकार से उठाना है। सबसे पहले तो इसको उस दीपक के तेल में भिगोना है, फिर इसको उस अग्नि में आपने गर्म करना है जो कि आपने उस दीपक के द्वारा प्रचलित की गई हो। और आपने क्या करना होगा कि अपने शत्रु का नाम, जाति वह गोत्र उच्चारण करते हुए इस प्रकार से यह कील जो होगी, सबसे पहली कील आपने इस प्रकार से दक्षिण दिशा की ओर, याद रखिएगा कि इसका मुख आप जिधर मर्जी रखें, लेकिन सबसे पहली कील जो होगी आपने दक्षिण दिशा की ओर इस प्रकार से इस प्याज में डाल देनी है। जो दूसरी कील होगी आपने वह उत्तर दिशा की ओर से आपने इस प्रकार से इस प्याज में डाल देनी है। तो डालने के बाद आपने क्या करना होगा कि जैसे ही यह क्रिया आपकी हो जाए, आपने क्या करना होगा कि इस नीम अपने इस प्याज को आपने इस प्रकार से किलो के सहित ही उठा लेना है। और उठाने के बाद आपने क्या करना होगा कि इसको उस दीपक के ऊपर से टोटल ग्यारह बार आपने घुमा लेना है और घुमाने के बाद उस दीपक को आपने अस्त कर देना है। अस्त करने के बाद उस दीपक को, अपने शत्रु की फोटो को और जिस कागज पर लिखकर आप मंत्र लेकर जाएंगे उस कागज को आपने उठा लेना है और एक किलो आपने नमक लेना है। उस नमक के अंदर आपने क्या करना होगा कि यह सारी की सारी सामग्री उस नमक में डाल देनी है और डालने के बाद उस नमक को आपने ले जाकर, अगर चौरस्ता, कोई ऐसा चौरस्ता हो जहां पर बहुत ही कम लोग आते जाते हों, तो वहां पर आप इसे दबा दीजिएगा। अगर वहां पर नहीं दबा सकते तो आप क्या कीजिएगा कि झाड़ी के नीचे, झाड़ी यानी कि जिसे बेरी कहा जाता है, झाड़ी के नीचे आप जाकर छोटा सा गड्ढा खोदकर नमक, प्याज, कील, शत्रु की फोटो, वह सारी की सारी सामग्री यानी कि दीपक, जो तेल जो भी है, सभी का सभी आपने उस नमक के नीचे दबाकर उस गड्ढे को बंद करके आ जाना है और उसके बाद आपने पीछे मुड़कर बिल्कुल भी नहीं देखना है। बस इतना ही करना होगा दोस्तों। मात्र तीन दिन के अंदर ही आपका शत्रु हमेशा हमेशा के लिए रास्ते से हट जाएगा और जीवन में कभी भी आपको परेशान नहीं करेगा। तो यह बहुत ही चमत्कारी टोटका है। भूल कर भी, गलती से भी किसी भी निर्दोष व्यक्ति या किसी को परेशान करने के लिए या इस टोटके का प्रभाव परिणाम आजमाने के लिए इस्तेमाल ना करें। आवश्यकता पड़ने पर ही आप इसका इस्तेमाल करें, क्योंकि यह तंत्र क्रिया है। तंत्र क्रिया जब नुकसान पहुंचाती है तो बहुत अधिक घात पहुंचाती है, करने वाले को भी और जिसके लिए किया जा रहा है उसको भी। तो इस बात का अवश्य ध्यान रखिएगा, मजाक में भी किसके साथ गलत नहीं करना है। बहुत अधिक आवश्यकता पड़ने पर ही आपने इस टोटके का इस्तेमाल करना है। तो दोस्तों, अगर आपको किसी अन्य सहायता की आवश्यकता हो टोटके के बारे में जानने के लिए तो आप स्क्रीन पर दिखाए नंबरों से हमें संपर्क कर सकते हैं। अगर आपको हमारा यह बताया हुआ टोटका पसंद आता है, इसके परिणाम अच्छे आपके लिए निकल कर आते हैं, तो आप कमेंट करके हमें अवश्य बताइएगा। हमारी वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। जय मां भद्रकाली, जय महाकाल भक्तों।